प्यारे बच्चों, सुप्रभात। आशा है कि आप सब स्वस्थ होंगे। हिंदी पाठ्य पुस्तक की लास्ट वीडियो में बेटा हमने पाठ तीन, जिसका नाम है बच्चों की हँसी, रीड किया था। इसके पेज नंबर उनतीस और तीस में हमने पढ़ा था कि कैसे बच्चे अपने फ़ोन और लैपटॉप की वजह से अपने परिवार से दूर होते जा रहे हैं। उनकी हँसी और खुशी वो दोनों ही गायब होती जा रही हैं। इसीलिए जो उनके माता पिता हैं वो एक योजना बनाते हैं और सभी बच्चों के फ़ोन और लैपटॉप पर एक मैसेज लिखते हैं कि आज शाम सभी बच्चों को पार्टी दी जाएगी। सभी बच्चे अपने घर के पास के मैदान और पार्क में इकट्ठा हो जाएँ। आइए आगे पढ़ते हैं। पहले तो बच्चों ने सोचा, कौन जाए पार्क में, लेकिन पार्टी के नाम पर जिज्ञासा हुई। जिज्ञासा मतलब जानने की इच्छा। वैसे तो पहले सोच रहे थे कि कौन जाए, लेकिन जब पार्टी का नाम सुना तो सब में जिज्ञासा हुई, जानने की इच्छा हुई कि क्या पार्टी है और क्या होने वाला है। वे मैदान में इकट्ठा होने लगे, मगर वहाँ का नज़ारा नज़ारा यानी कि दृश्य कुछ और ही था। रितिका ने देखा उसकी मम्मी अपनी सहेलियों के साथ रस्सी कूद रही हैं, पापा और पड़ोस के अंकल पतंगे उड़ा रहे हैं। रितिका क्या देखती हैं कि उसकी मम्मी है वो अपनी फ्रेंड्स के साथ, अपनी सहेलियों के साथ रस्सी कूद रही हैं और जो उसके पापा हैं वो अपने पड़ोस के अंकल के साथ यानी कि अपने फ्रेंड के साथ पतंगे उड़ा रहे हैं। रुबीना, सिमरन और प्रज्ञा की मम्मियाँ ज़मीन पर एक वर्गाकार चित्र बनाकर कुछ खेल रही थी। रुबीना ने आगे बढ़कर पूछा, अम्मी आप यह क्या कर रही हैं? उसकी अम्मी ने बताया, यह स्टापू है। बचपन में मैं अपनी सहेलियों के साथ स्टापू खेलती थी। फिर उन्होंने रुबीना को समझाया कि स्टापू कैसे खेला जाता है। तो क्या है बेटा, रुबीना, सिमरन और प्रज्ञा की जो मम्मियाँ हैं वो भी ज़मीन पर इस टाइप से, देखिए जैसा यहाँ पर दिखाया गया है, ये होता है स्टापू जो वर्गाकार आकार का होता है और जिसे लड़कियाँ गर्ल्स खेलती हैं। तो उनकी मम्मियाँ क्या कहती हैं कि ये जो वर्गाकार चित्र हैं इसको स्टापू कहते हैं, जो कि हम बचपन में अपनी फ्रेंड के साथ खेलते थे। इस पेज पर बेटा जो गेम्स, जो खेल आपको दिखाए गए हैं, ये सभी गेम्स पहले बच्चे खेला करते थे। कैसे देखो लड़कियां इस तरह से वर्गाकार स्टापू खेलती थी, रस्सी कूदना, जो बॉयज़ होते हैं वो पतंगे उड़ाते थे। लेकिन आजकल ये बहुत ही कम होता जा रहा है। इसी वजह से जो बच्चों की हंसी है वो गायब होती जा रही है, लेकिन पेरेंट्स उसी हंसी को वापस लाने की कोशिश कर रहे हैं। ऋषभ ने देखा एक पक्षी पेड़ के तने पर चोंच मार रहा है। उसने अपनी दादी से पूछा, दादी ये क्या है? दादी ने बताया, यह कटफोड़वा है। ऋषभ ने तपाक से, तपाक से यानी कि जल्दी से कहा, हाँ दादी, विकिपीडिया में मैंने इसके बारे में पढ़ा है। यह पेड़ के तने को अपनी चोंच से खोखला करता है। ऋषभ क्या कहता है कि मैंने वीडियोस में इसके बारे में पढ़ा हुआ है। यह जो पेड़ की शाखा होती है, पेड़ के जो तने होते हैं उनको खोखला करता है और उसमें घर बनाकर रहता है। इसे अंग्रेजी में क्या कहते हैं? वुड कटर। यह कितना सुंदर दिखाई देता है ना। ऋषभ की बात सुनकर दादी मुस्कुरा दी। उस दिन ऋषभ ने गिलहरियाँ, तितलियाँ, गिरगिट और भी न जाने क्या क्या देखा। उसके कंप्यूटर में बंद पशु पक्षियों के चित्रों से ये सब कितने अलग थे, क्योंकि फ़ोन में जो हम फ़ोटोज़ देखते हैं वो अलग होती हैं और रियलिटी में ये पशु पक्षी उनसे बहुत ही सुंदर होते हैं और इनका जो जीवन होता है वो रंग रंग बिरंगे कलरों से भरा हुआ होता है। बच्चों की हंसी खिलखिलाहट पर लगा ब्रेक जैसे एकदम हट गया कि जो बच्चे अपने घर में फ़ोन और लैपटॉप पर बिज़ी रहते थे वो अब हंसी और खिलखिलाहट के साथ अपना जीवन व्यतीत करने लगे। उनका मन हरी घास पर दौड़ने, तितलियों के पीछे भागने का करने लगा। बच्चों को हंसते खेलते और शरारतें करते देख बड़े भी खुलकर ठहाके लगाने लगे, यानी कि हंसने लगे। कई दिनों बाद बच्चों की हंसी लौटने की खुशी में दुनिया भर में हंसी का त्यौहार मनाया गया कि कई दिनों के बाद बच्चे हंसने लगे थे, तो इसीलिए दुनिया भर में हंसी का जो त्यौहार है वो मनाया गया। फिर सब कुछ पहले जैसा हो गया। बच्चों की हंसी के कारण दुनिया में फिर जीवन लौट आया, क्योंकि जो बच्चे होते हैं वही घर की रौनक होते हैं। बच्चों ने बड़ों से वादा किया कि वे टीवी, कंप्यूटर, आईफोन आदि का प्रयोग उतना ही करेंगे जितना ज़रूरी हो। सभी बच्चों ने शाम के समय पार्क में खेलने का निश्चय किया और हंसी का त्यौहार तो उनके जीवन का हिस्सा, ज़रूरी हिस्सा बन गया था। कि जो बच्चे हैं उन्होंने अपने बड़ों से प्रॉमिस किया, वादा किया कि वो टीवी, कंप्यूटर, आईफोन का प्रयोग, उसका यूज़ उतना ही करेंगे जितना उनके लिए ज़रूरी है और समय पर वो पार्क में और खेल के मैदान में खेलने भी जाया करेंगे। तो इसी तरह से जो हंसी का त्यौहार है उनके जीवन का ज़रूरी हिस्सा बन गया और बच्चे पहले की तरह हंसने लग गए। तो बेटा ये था हमारा थर्ड चैप्टर जो जिसकी रीडिंग कंप्लीट हो चुकी है।